स्कॉट्लैंड में एक पालतू कुट्था अपनी मालकिन की बद्नियती का शिकार हो गया महिला ने कुट्थे के साथ ही लियॉन संबंद बनाए और उसका वीडियो भी बना लिया मामला उस वक्त सामने आया जब पुलिस ने लिविंग अटन स्थित उसके घर पर बाल यॉन शोशन की अशलील तस्वीरें होने को लेकर दबिश दी पुलिस को साइबर से सूचना मिली थी कि महिला के आयपी एडरेस से बच्चों के यॉन शोशन की विचलित करने वाली तस्वीरें खोजी गी इसके बाद पुलिस ने घर की तलाशी ली तो हैरान रहे गई महिला के फोन से बच्चों के यून शूशन की धेरों तस्वीरों के साथ एक वीडियो भी मिला जिसमें महिला ने अपने पालतू कुत्ते के साथ यौन संबंद बनाये थे मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक महिला का नाम सूजी केंस है अदालत ने उसे इस मामले में दोशी भी माना है सज्जा का एलान ये विंगटन की शेरिफ कोट अगले महीने करेगी 49 वर्ष ये केंस को फरवरी 2016 और अप्रेल 2017 के बीच असलील सामगरी रखने के दो मामलों में दोशी ठहराया गया महिला ने भी अदालत में अशलील तस्वीरे रखने और कुट्टे के साथ संबंद भनाने की बात स्वीकारी है महिला नाम यौन अपरादियों में दर्ज किया गया लेकिन बैक अग्राउंड रिपोर्ड के आधार पर फैसला मुलतवी रखा गया मामले के वकील जिम रोबर्टसन ने लिविंगटन शेरिप कोड को बताया की पुलिस ने स्कॉट्लैंड की साइबर सेल की सूचना के आधार पर जाज की थी जिसमें उसके आईपी एडरेस के जरिय बच्चों की अशलील तस्वीरे देखी गई थी महिला के फोन से सारी अशलील सामगरी मिली जिसके बाद फोन जब्द कर लिया गया था